आईए दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज बात करने वालाओ OnePlus Nord 4 के बारे में वैसे बता दूँ अब इसका प्राइज लीख हो गया अंडर 30th हों के काडिगरी में आने वाला है आज इस फोन का आपको complete details देने वालाओ वीडियो पसंद आता है तो like जूर से करिएगा और इंडिया में तीन कलर आप्शन में आने वाला है ग्रीन कलर होगा वाइड कलर होगा और ये शाय से ये ब्लाक ये ग्रे बोल सकते हो तो ये तीन कलर आप्शन में आने वाला है इसके लाबावा आपको under display fingerpiness scanner मिलेगा haptics आपको अच्छा मिलेगा x-axis linear motor मिलेगा dual speaker के साथ आएगा जिन stereo speaker आपको मिल जागा वित Dolby Atmos का आपको support मिलेगा dual nano sim card का support मिलेगा दोनों में आप 5G sim लगा आप आएगे multiple 5G band का support होगा और IP 65 का आपको rating मिलने वाला है IR blaster होगा और यहां पर आपको alert slider भी दिये गिये है वागे आप बताइए कि आपको यह design कैसा लगा software के बारे हैं बात करते हैं out of the box android 14 के साथ आएगा और इनका आपको oxygen waste 14 देखने को मिलेगा वैसे one plus के phone में आपको इका दुख का pre-install आप भी देखने को मिलते हैं जिसको आप uninstall कर सकते हैं चार साल का आपको software update मिलेगा और छे साल का security update मिलने वाला है so android 14 के साथ आता है तो 15, 16, 17, 18 तक होफुली आप update कर पाएंगे वैसे oxygen waste बिलकुली clean होता है कोई भी ads नहीं देखने को मिलेगा बहुत यह smooth होता है जो आपका experience है काफी अच्छा होने वाला है chipset को बारे बात करते हैं तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 देखने को मिलेगा और यह 4 NM पे आता है वैसे इसका जो N22 score है आप्रोक्स 1.4 million के आस पास में आता है performance आपको काफी अच्छा मिलने वाला है वैसे recent में आपने बहुत सारे phone में यह chipset को देखा होगा storage RAM support की बात करों तो 3 variant में आने वाला यह smartphone 8GB X8iZ base variant होगा जिसमें आपको UFS 3.1 storage type का support मिलेगा और 12GB 256GB होगा और 16512GB के साथ आएगा जिसमें आपको LPDDR 5X RAM और UFS 4.0 का support मिलेगा तो यह 3 variant में इंडिया में आने वाला है overall जो performance है आपको काफी अच्छा मिलने वाला है डिस्प्ले के बात करें 6.74 इंच का 1.5 के रेजुलेशन वाला आपको एक flat AMOLED डिस्प्ले दिये गया है और यह center punch hole design के साथ आता है side के जो bezel सा और नीचे को जो चीन है बहुत ही थीन दिये गया है इसके लावा आपको 120 Hz refresh rate का support मिलेगा और 240 Hz का आपको tough sampling rate मिलने वाला है और हाँ अपटो 2150 nits का आपको peak brightness मिलने वाला है 1100 nits का आपको HBM होगा डिस्प्ले ब्राइट होगा outdoor इंडोर में आपको कोई भी problem नहीं होगा HDR10 Plus certified है यह display 2160 Hz का आपको PW dimming वगरा दिये गये है और wide 111 का भी आपको certification देखने को मिलेगा Netflix Amazon पर आप high quality content या पर watch कर पाएंगे ताकि friend में कौन सा protection होगा अभी इसके बारे में कोई भी information नहीं है बट डिस्प्ले आपको यहां पर काफी अच्छा दिये गये है बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं तो यहां पर आपको 5000-500 image का मिलने वाला है 100 word की आपको fasting support मिलेगा वैसे one plus box में charger देता है तो आपको चार्जर मिल जाएगा अगर आप उस चार्ज करेंगे तो almost आपको 30 minute में आपको phone को full charge कर देगा कैमरे में बात कर लेते हैं rear में आपको dual rear camera दियेगे primary आपको 50 megapixel का मिलेगा OIS के साथ आएगा और इसमें आपको lightiest 600 sensor मिलेगा 8 का ultra होगा और 16 megapixel का आपको selfie camera मिलने वाला है बाकि आप rear camera से 4K video record कर पाएगे selfie में आपको 1080p 30 app का support मिलेगा slow motion night mode portrait यह सारे जो camera में features होता है OnePlus का वो सारे features आपको दिखने को मिल जाएगा और आप finally बात कर लेते हैं इसके price के बारे में launch date तो आपको पता है 16 July को इंडिया में launch हो रहा है और OnePlus 3 और product को इंडिया में announce करने वाला है इनका OnePlus का Pi 2 आ रहा है फिर Watch 2 आ रहा है फिर इनका Buds 3 Pro भी आ रहा है जिहां तो यह तीन product और announce करने वाला OnePlus 16 July को और आप finally बात करते हैं इसके price के बारे में तो जैसा कि मैंने बता है कि इसका price leak हो गया है जो इसका base variant होगा 8GB 128GB जिसमें UFS 3.1 storage type का support मिलेगा और इसका price इंडिया में 27999 होने वाला है सारे offer लगाने के बाद बट इतना पैसा लगाने के बाद 8GB 128GB के लिए मत जाएगा उससे जो higher variant होगा 12,256 उसका price देखना होगा कि किस price पर यह वो आता है बागे आप बताए इस price पर आता है तो कैसा रहेगा comment करके आप मुझे ज़रूर से बताईएगा मुझे महीं दा दो हुआ